आज की रेसिपी है उड़द दाल की रेसिपी। यहाँ पे मैं ले रही हूँ sabut urad dal, जिसे हम दाल मखनी में यूज़ करते हैं, ये वही वाली दाल है। दाल मखनी तो हम खाते रहते हैं, लेकिन अगर ये दाल इस तरह से जैसे मैंने बनाई है ऐसे बनाएंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई हुई है और इसमें एक मसाला यूज़ किया है जिससे इसका टेस्ट बहुत ही उभर के आता है। तो आप इस रेसिपी को स्किप मत कीजिए, फुल देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है। तो इसमें मैंने ये दाल डाल दी है कि करीबन मैंने एक कटोरी दाल रात भर सोख करके रखी हुई थी। और अब मैं इसमें कुछ खड़े मसाले डाले हैं, जैसे कि लौंग, तेज़पत्ता, दालचीनी और ये बड़ी इलायची। अब मैंने इसमें एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच नमक डाल के इसे बॉईल कर लिया है। विसिल लगा ली है इसमें कुकर में डाल के। तो ये देखिए अच्छे से ये बॉईल हो गई है। तो जब भी आप दाल दाल को बॉईल करें तो मीडियम फ्लेम पे ही बॉईल करें, जिससे ये अच्छे से बॉईल हो जाती है। और अब यहाँ पे मैंने कुछ दो टमाटर पिसे हुए लिए हैं, प्याज लिया है और लहसुन और अदरक का टुकड़ा। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ ये जो खड़ा धनिया है, ये करीबन दो बड़े चम्मच है और इसमें तीन से चार मिर्चें हैं, ये खड़ी वाली लाल मिर्च है और इसको मैं रोस्ट कर लूँगी। तो तवे पे डाल के इसको रोस्ट कर लीजिए और इसको हम जार में डाल करके इसको पीस लेते हैं, पाउडर बना लेते हैं इसका। तो ये देखिए पाउडर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब ये दाल भी हमारी रेडी हो गई है। अब हम दाल में तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल डाला है और इसमें मैं डाल रही हूँ बटर। आप इसमें घी का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग और ये प्याज डाल दिए हैं मैंने। तो इसको हम हल्का सा भून लेते हैं जब तक ये हल्का गुलाबी ना हो जाए। और इस दाल को आप ज़रूर बना के देखिए, ये घर में बहुत ही सिंपल तरह से बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। दाल मखनी तो हम खाते ही रहते हैं, इस दाल को भी ट्राई करके देखिए। और ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया है लहसुन। लहसुन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, अगर आप नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं, वैसे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इसमें मैं थोड़ा सा अदरक डाल रही हूँ, मैंने ये अदरक ग्रेट करके इसमें डाल दिया है। अब ये मसाला हो गया है, प्याज और लहसुन अच्छे से भुन गए हैं। अब मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, जो ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, इससे दाल में कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि हल्दी हमने दाल में भी डाली है तो इसमें मैंने यहाँ पे आधी चम्मच करीबन हल्दी डाली है। और ये टमाटर मैंने पीसे हुए टमाटर डाल दिए हैं, थोड़ा सा नमक डाल दिया है। तो पहले हमने दाल में भी नमक डाला था, तो देख के नमक का यूज़ कीजिए। अब मैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ, तो ये मिक्स कर देते हैं। तो ये देखिए ये जो मसाला है अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें दाल जो हमने बॉईल करके रखी है वो डाल देंगे।
तो दाल को अच्छे से बॉईल कर लीजिए, ज़्यादा थोड़ी सी मिक्स रहती है तो और भी अच्छी लगती है, एकदम खड़ी खड़ी दाल नहीं अच्छी लगती। तो ये देखिए इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और हम इसमें पानी डाल देंगे और इसको हम ढक करके इसमें बॉईल आने देंगे। तो इससे कलर भी बहुत अच्छा आ जाएगा, दाल में टेस्ट डबल हो जाएगा। तो ये देखिए ये अच्छे से हमने इसमें मिक्स कर दिया है। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देती हूँ जिससे ये दाल अच्छे से रेडी हो जाए। तो अब हम इसमें यूज़ करेंगे वो अपना मैजिक मसाला, जिससे दाल का टेस्ट बहुत ही डबल हो जाएगा। तो जो हमने धनिया का और मिर्च का रोस्ट करके मसाला ये रेडी किया है वो हम ऊपर से डाल लेंगे और इसे हम मिक्स कर देंगे। तो पहले मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है क्योंकि वो ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है। तो इसमें मैंने जो लाल मिर्च का यूज़ किया है वो थोड़ी स्पाइसी होती है, तो आप इसको देख करके डालिए कि आप कितना स्पाइसी खा सकते हैं। तो ये दाल बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो मैं इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेती हूँ। तो इस दाल को आप चावल के साथ, चपाती के साथ, किसी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। ये मैंने सर्व कर ली है। ऊपर से मैं लगाऊंगी घी और एक बार और खड़ी मिर्च का ला तड़का, क्योंकि मैं इसमें मिर्च नहीं डाल रही हूँ, वरना आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च डाल करके ऊपर से तड़का लगा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।